नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज के हमारे जियोतिश कार्यक्रम में दोस्तों आप सभी को बता दे कि आज की सच्चाई सुनकर आप सभी का होश उड़ाने वाला है जी हां दोस्तों आज बड़ी सच्चाई बाहर आ रही है बस आप इस वीडिय को अकेले में ही देखें कि आप सभी के जीवनकाल में यश में ग्रह स्थिती बहुत ही शुब बन रहा है। और इसका लाब आप सभी को कैसे लेना है इस वीडियो में इनी के बारे में हम बात करने वाले हैं। कई बार ऐसा होता है जब ग्रह स्थिती शुब होता है और आप जाने अंजाने में कुछ लोगों की बातों में आ जाते हैं जिनके कारण बड़ा नुकसान कर बैठते हैं और नुकसान या होता है कि जो आपकी किस्मत में होता भी है वह भी आपको प्राप्त नहीं होता इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको जानकारियां विस्तार से देंगे बस आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा वीडियो शुरू करने से पहले माता रानी के सभी सच्चे भक्त वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माता दी का नारा तीन बार लगाईएगा कमेंट बॉक्स में और देखिए आने वाले 24 घंटे में माता का चमतकार आपको बड़ी खुश खबरी देंगे जिया दोस्तों और ईश्वर की कृपा पाने के लिए जैसे हम उनकी पूजा पाठ करते हैं इस प्रकार ग्रहों की स्थिती को अपनी और बदलने के लिए कुछ ऐसे जोतिश शास्तर में चीज़ हैं जिनको हमें अपने पास रखना बेहद आवश्यक है और आज हम आपको उन्हीं के बारे मे बताने जा रहे हैं तो वीडियो को बिल्कुल ही अकेले में शांत दिमाग से देखिएगा बिल्कुल ये मिस करने की गलती मत कीजिएगा वरना जीवन भर आप रोते रह जाओगे कोई भी आपके आंसू पोंचने नहीं आएगा खुद आपको अपने मेहनत से अपने जीव रोक नहीं सकता है चाहे आपका कोई भी दुश्मन हो कितना बड़ा आपके लिए जाल बिचा चुके हैं वह अपने जाल में खुद फंस जाएगा और आप सारे जगह पर विजय प्राप्त करेंगे सारे दुश्मन आपके सामने घुटने टेक देंगे बस यह तीन चीज आ लिया तो पूरी दुनिया आपके आगे जुख जाएगी आप रातो रात लगपती करोडपती बन जाएंगे और आपके सत्र भी आपके सामने हथियार डाल देंगे इसका कारण यह है कि इन तीन चीजों में नकारात्मक शक्तियों को काटने की गजब की शक्ति होती है साथ साथ यह तीन चीजें ऐसी हैं जो काम धंधा व्यापार में आपकी उन्नत ही कराएंगे रुपए पैसे को आपकी और चुमबक की तरह आकरशित करेगी साथ ही साथ समाज में दुनिया में आपके मान सम्मान को भी बढ़ाई कि यह दोस्त हो तो आपने यह वीडियो यदी पूरा देख लिया तो आपको कुछ ऐसा अद्भुत घ्यान प्राप्त होगा ऐसी बातों के बारे में पता चलेगा जिन को जानने के बाद आपका जीवन ही पूर्ण रूप से बदल जाएगा हम इस बात की गारंटी देते हैं दोस्तों अब एक बात हम आपको बता दें औ और आपको भी यह बात माननी पड़ेगी कि इस संसार में बहुत सी ऐसी चीजें हैं जिनके बारे में हर इनसान को पता नहीं होता है और जिसको इन गुप्त बातों के बारे में पता चल जाता है वहीं का उपयोग करके अचानक से कई सारे फाइदे लाब अपने जीवन में जोड लेता है और तरक्की कर जाता है दोस्तों याद रखना इस संसार में तरक्की करने के दो रास्ते होते हैं एक तो वह है जो हमारे खुद के पूरवज हमें कुछ सिखा दे कुछ बता दे और हम तरक्की कर ले और धीरे धीरे अपने जीवन को आसान बना ले सफलता की स कलेक्टर ही हुआ करे तो दोस्तों जान है और सुविधाएं हैं वे दूसरी पीड़ी तक बहुत कम ही पहुँच पाती हैं और यदि धन संपक्ति भी दूसरी पीड़ी तक पहुँच जाए तो उसे पीड़ी संभाल नहीं पाती है बरबाद चला ही जाता है तो दूसरा तरी जो दूसरे नहीं कर रहे हैं और फिर आप फर्क देखें। उसी मेहनत का आपको कई गुना अधिक परिणाम प्राप्त होगा। आपकी तरक्की इतनी अधिक होगी कि दूसरे सिर्फ देखते रह जाएंगे। आप से जलेंगे लेकिन आपका कुछ बिगाड नहीं पाएंगे जी हाँ, दोस्तों तो आज के वीडियो का विशय बेहद ही रोचक है और बहुत ही अध्भुत ज्यान से भरा हुआ है। वीडियो का ग्यारा भाग आपको रोमांचित करेगा और बहुत ही महत्वपूर्ण ज्यान देगा जैसा अब तक आपको प्राप्त नहीं हुआ है। हम इस बात की गारंटी देते हैं तो वीडियो को प्रारंभ करें लेकिन इससे पहले आपसे एक निवेदन है कि कॉमेंट में पूरे भक्ति भाव के साथ जैश्री हनुमान लिखना ना भूलें। प्रभु का सीधा, प्रेम और आशीरवाद है। आपको प्राप्त होगा। तो दोस्तों हम आपको बता देए कि आप अपने जीवन में काम तो कर ही रहे हैं। हर एक काम आप कर ही रहे हैं। व्यापार काम धंधे नौकरी, अपने घर परिवार को संभालना, वगेरह वगे प्राप्त होगे। इसका प्रमाण यह है कि आपने सत्यनारायन की कथा तो सुनी ही होगी। उस कथा में आपने एक प्रसंग अवश्य सुना होगा। जिसमें की एक गरीब लकड़हारा जो सत्यनारायन की कथा से बहुत प्रभावित हुआ और वह कथा कराने का इच्छुक लेकिन उसके मन में यह दुविधा थी कि वही तो गरीब है लकड़हारा है। लकड़ियां बेचकर बेचारा बड़ी मुश्किल से ही अपना जीवन यापन कर पाता है तो अब वह भगवान की कथा कैसे करा पाएगा। तू भगवान ने उसे स्वपन में आकर यह कहा कि कल तू लकड़ियां बेचना और तुझे इतना धन मिल जाएगा ना केवल तू अपने घर के सभी सदस्यों को भोजन आदी करा पाएगा। साथ ही साथ कथा के योग्य सामगरी भी जुटा पाएगा और उसके साथ यही हुआ। जब अगले दिन वह लकड़ियां काटकर सामा प्रक्रिया के दौरान ही अपने लकड़ियों को बाजार में बेचने के लिए गया तो उसे इतना धन लाब हो गया कि उसने बड़े आराम से भगवान की कथा कराने के लिए जो सामगरी थी बाजार से खरीद ली थोड़ा बहुत भोजन आदी सामगरी की खरीद ले ताकि उसका परिवार भी भूखा ना रहे तो यह थी जिसकी वजह से उसी कार्यक्रम में रोज करता था परिणाम बहुत अधिक हुआ तो यही होता है दोस्तों जब सकारात्मक उर्जा हमारे साथ होती है और नकारात्मक उर्जा हमसे दूर हो जाती है तो हम काम तो वही करते हैं उसी मेहनत का उसी तपस्या का हमें फल बहुत अधिक प्राप्थ होने लगता है और इसी को लोग तरक्की करना चाहते हैं जी हाँ दोस्तों तो अब आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि कौन सी है आपको अपने जीवन में जोड़ना है उन्ही कारियों में जो आप कर रहे हैं कुछ आपको अलग नहीं करना है बस उन कारियों के साथ इन चीजों को जोड़ना है कि वह को आजमाना है और अंतर आपको साफ साफ महसूस होगा अब ध्यान से सुनिए सबसे पहला काम कि आप जब भी घर से बाहर निकले दोस्तों हम जो भी चीजें आपको बताएंगे वह घर से बाहर निकलने के लिए ही बताएंगे क्योंकि घर में रहकर तो आप सुरक्षित है और घर में रहकर आप अनुपालन नहीं कर रहे हैं दुनिया से संघर्ष नहीं कर रहे हैं किसी और से आपको किसी भी प्रकार का वार्तालाप नहीं करना है पराय इंसान की बात कर रहा हूँ मैं तू घर से बाहर निकलते समय ही आपको अतिति संघर्ष करना होता है और धन उपारजन के लिए आपको तरह-तरह की क्रिया कलाप करनी पड़ती है तो उसी समय आपको दैविये शक्तियों की बहुत अधिक आवश्यक्ता रहती है जो ध्यान से सुनिये कि आप जब भी घर से बाहर निकले तो आपको अपने मुख में पान के पत्ते का एक टुकड़ा और एक इलायची हमेशा अपने मुह में रखकर निकले जिन दोस्तों जब भी आप घर से बाहर निकले तो आप बस मुह में थोड़ा सा पान का पत्ता तोड़ कर रख लें और इलाइची रख लें और उसे धीरे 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 काफी समय तक अपने मुख्य में रखे रहें जब तक कि आप अपने दैनिक कार्य में रमना जाएं तब तक उसे अपने मुख्य में रखी रहे उन्हें तुरंत जमा कर चुके नहीं उसे निकल जाए दोस्तों आपको हम बताएं आश्चर्य की बात ये है कि इस तरकीब के बारे में लोगों को पता ही नहीं यह बहुत ही कारगर तक की है दोस्तों सबसे पहला कारे की यह दैविये शक्तियों को आपकी और आकरशित करता है यह दोस्तों जैसे ही आप यह कारे करके निकलेंगे आप देखेंगे कि आपका आत्म विश्वास बढ़ जाएगा आपके बात करने के तौर तरीके में परिवर्तन आने लगेगा लोग आपसे अधिक से अधिक प्रभावित होने लगेंगे और यही तो आपको चाहिए अपने कारेस्थल पर की लोग आपसे प्रभावित रहे आपकी हमेशा प्रशंसा करते रहे आपके कार्य की हमेशा तारीफ करते रहे तभी तो आपको सम्मान प्राप्थ होगा तभी तो आपको धन प्राप्थ होगा तो अब ये तो ठीक है आपको क्या प्रयोग करके घर से बाहर निकल अब हम आपको बताते हैं आप अपना पर्सों तो रखते ही होंगे अपनी जेब में अब आपके पर्स में रखने के लिए एक धन की पोटली बनाते हैं काफी प्रचलित है और वास्तु शास्त्र में इसे काफी विस्तार के साथ बतलाया गया है यह दोस्त वैसे तो वास्तु शास्त्र घर के उपर ही कार्य करता है लेकिन यह व्यक्ति के उपर भी कार्य करता है और कुछ ऐसी तरकीब आपको बताता है जैसी आप धन को अपनी और चुम्बक की तरह आकरशित करेगी यानि कि जो पैसा आपने किसी को दिया भी तो वह कई गुना बन कर आपके पास वापस आएगा आपके यहां तो फिजूल खर्ची हो ही नहीं सकती है आप ज्यादा से ज्यादा पैसे कमाएंगे मुझे दोस्ती से धन की पोटली कहा जाता है और इसे हमेशा आपको अपने पर्स में रखना है और यदि आप फर्स्ट नहीं रखते हैं तो इससे हमेशा आपको अपने बाएं तरफ की जेब में रखना है तो अब ध्यान से सुने कि कौन सी है वह चीज है जो आपके लिए धनकी पोटली का कार्य करेंगे और माता लक्षमी को आपकी और आकशित करेंगे और दोस्तों को ध्यान से सुनिये की कौन सी सामगरी कितनी मात्रा में चाहिए और किस प्रकार इनका प्रयोग करना है इस विदी को आप अच्छी तरह से समझ लीजिए तो दोस्तों सबसे पहले आपको चाहिए शादी का एक सिक्का छोटे आकार का सिक्का चलेगा दूसरा कि जब भी आप उस सिक्के का प्रयोग करेंगे यानि कि जैसे ही हम बताएंगे कि इस पोर्टली को कैसे बनाना है तो सबसे पहले उस सिक्के पर आपको थोड़ी सी हल्दी लगा देनी है यह माता लक्षमी को बेहत प्रिय है तो अब तो यह सिक्का हो गया और हल्दी हो गई दूसरा इलायची का एक जोड़ा इलायची हाथ ही होनी चाहिए सूची इलायची नहीं होनी चाहिए दोस्तों तीसरा शमी पत्र बहुत ही आवश्यक है शमी पत्र चौथा ग्यारा चावल के दाने और चावल के दानों पर भी हल्दी लगी होनी चाहिए अब इतनी सामगरी आपको लेनी है मातरा हमने आपको बता दी है अब इसे आपको एक कागज पर लपेटना है कागज सफेद रंग का कागज लेंगे और उस कागज पर आप लाल रंग की पेंट से छे बार बार श्री श्री लिखेंगे दोस्तों यानि कि जो मातालक्ष्मी का सूचक है छे बार आपको लिखना होगा छे जो नंबर है वह मातालक्ष्मी का नंबर है तो आपको छे बार श्री लिखना है अब पूरी सामग्रियों को आपको लपेट लेना है आपको लपेटने के लिए उसी कागज का प्रयोग करना है जिस पर कि आपने छह बार सही लिखा हुआ है ध्यान से सुनना दोस्त बहुत ही कारगर उपाय है आप बस इसे करके देखें और दूसरे ही दिन से आप इसके परिणाम देखें आपके बिगड़े हुए काम भी बढ़ने लगेंगे और पैसा तो आपकी और भागा भागा आएगा दोस्तों अब आपने उसी कागज में जिसमें की आपने छह बार श्री लिखा था उसी कागज में आपने इस सामगरी को लपेट लेना है अब इसके बाद आपको इसे लाल रंग के कपड़े में लपेटना है और लाल रंग के कपड़े पर आपको लाल रंग का ही धागा कलावा जो भी कुछ है उसे आपको लपेट लेना है साथ बार आपको इसे लपेटना है धागे से बस ये कि धन की पोटली तयार है अब आपको क्या करना है ये प्रक्रिया पहली बार जवाब करेंगे तो शुक्रवार के दिन ही करें और इसे माता के सामने चरणों में रख देती हो दोस्तो आपके पूजा घर में माता लक्षमी की जो तस्वीर होगी जो फोटो होगी आपको इसे रात्री भर के लिए माता के चरणों में रख दिया है और अगले दिन जब आप घर से बाहर निकले तो चुप चाप से अपने भाई तरफ की जेब में यानि कि शर्ट की जै हो या पेंट कीजिए को बाई तरफ कीजिए मैं आपको सिर रख कर निकलना है यदि आप पढ़ सकते हैं तो आप इसे पर्स में भी रख सकते हैं या दोस्तो आप देखें कि तैसी आपके जीवन में चमतकार होनी शुरू हो जाती है उर्जा में परिवर्थित होने लगेंगे और आपके बिगड़े हुए काम भी बनने लगेंगे अब दोस्तों ये जो छोटे छोटे उपाए हैं जो हम आपको बता रहे हैं उपाए इतने छोटे हैं नहीं लेकिन जितनी आसानी से हम आपको बता देते हैं आपको सुनने में ये छोटे मोटे उपाय ही लगते होंगे। लेकिन अब यकीन मानिये कि कई वास्तु एक्सपर्ट और जियोतिशाचार्य उपायों को करने के लिए भी लोगों से तरह तरह के रुपए की मांग करते हैं और लोग हस्ते हुए रुपए देवी देते हैं और बिचे ना आने दें आप देखेंगे कि आपका भाग्य आपके हाथों ही निर्मित हो जाएगा बदल जाएगा। अब दोस्तों विचार करने वाली बात ये है कि यह सामगरी चलेगी। कब तक क्योंकि समय के साथ साथ सामगरी पुरानी होने लगेगी। दूशित भी हो ज स्वक्ष हो जाएगा बाकी की सामगरी को आप किसी पौधे की जड़ में डाल सकते हैं या फिर बहते हुए जल में भी प्रभावित कर सकते हैं किसी भी तरह से आप इसका प्रयोग कर सकते हैं और उन्हें अगले शुक्रवार को यानि शुक्रवार से दूसरे शुक्रवार त देखिये ऐसा ही कुछ मिलता जुलता उपाय हमने धनकी पोटली के विशय में भी आपको बताया था जो कि घर की तिजोरी के लिए था लेकिन उसमें सामगरी अधिक थी और उसको बनाने की तरकीब लगभग ऐसी ही थी मिलती जुलती थी लेकिन सामगरी बढ़ जाती है उसमें इसका कारण यह है कि जो तिजोरी है वहाँ आप पंकज संचय करते हैं तो वहाँ सामगरी यानि वहाँ उर्जा को केंद्रित करने की बहुत अधिक आवश्यक्ता होती है ज्यादा से ज्यादा मातरा में उर्जा एकाग्र हो केंद्रित हो तो आपका धन बचा रहेगा और बढ़ता रहेगा इसलिए उसकी सामगरी थोड़ी सी से अलग रही है लेकिन देनिक सामगरी है जिसे आप चाहे तो रोज भी बदल सकते हैं और चाहे तो साफ दिन में एक बार भी बदल सकते हैं और कुछ छोटी-छोटी सी बातें और भी बताएंगे दोस्त फिर हम आपको तीसरा प्रयोग बताएंगे जब भी आप घर से बाहर निकले तो थोड़ा सा इत्र अवश्य लगा कर निकला करें ये दोस्तों और इत्र लगाने के लिए आप वैसे तो कहीं भी लगाले कोई फर्क नहीं पड़ता है लेकिन आपकी शरीर में एक शुक्र परवत होता है उस शुक्र परवत पर आप इतना अवश्य लगाया करिए आप देखेंगे कि धन लक्ष्मी वैभव आपकी और दोड़ा चला आएगा तो ये शुक्र परवत कहां होता है अब इत्र तो आपके घर में होगा ही उसे तो आपको बताने की आवश्यक्ता नहीं है नहीं है तो आप बाजार से खरीदना है कोई भी अच्छी सुगंध वाला इत्र सस्ता सा ही आजाता है अब उस शुक्र परवत कहां है तो आपकी जो हथेली है उसमें जो अंगूठा है उस अंगूठे की जड़ में यानि कि उस अंगूठे के निचले भाग में जो उभरा हुआ हथेली का हिस्सा होता है अंगूठे के नीचे का उबला हुआ हथेली का हिस्सा जो होता है उसे शुक्र परवत कहा जाता है शुक्र परवत को सक्रिये करने की विधी भी हमने आपको पिछले एक वीडियो में बताई थी आपको वहविधी जरूर आजमानी चाहिए इससे भी आपके जीवन में डॉक्टर सुविधाएं बढ़ेंगी संघर्ष कम होने लगेगा शुक्र जो है वहधन वैभव का आग्रह है आपके जीवन में एश्वर्य सुख सुविधाएं जोडने का काम करता है तो आपको इसको सक्री करना बहुत जरूरी है फिल्हाल हम आपको बता देंगे जब भी आप घर से बाहर निकले तो अपनी हथेली के इस हिससे में थोड़ा सा इत्र लगा कर हलकी सी मसाज अवश्य कर लिया करें दोनों हाथों के सुख परवतों को आपको एक दूसरे के ऊपर रख कर मसाज करनी है इत्र लगा ले और मसाज कर ले हलकी सी थोड़ी सी करनी है आपको एक आद मिनट के लिए और फिर आप घर से बाहर निकले देखेंगे आपकी आपका दिन बन जाएगा शमतकार हो जाएगा जैसा आपने सोचा नहीं था वैसा आपके साथ होने लगेगा अब कभी कभी ऐसा भी सुनने को मिलता है कि आपने जैसे ही तरक्की प्राप्त करनी शुरू कर दी वैसे ही किसी की नजर लग गई आपकी बुराई पहली नकारात्मकता तु नजर से ही आती है अब नजर कोई जान बूज कर दे या अंजाने में भी दे दे नजर जरूरी नहीं कि कोई जान बूज कर ही आपका बुरा करना चाहता है तो नजर लगेगी आपको बुरा नहीं करना चाहता बस उसके मन में भावनाएं उठी और आपको नजर लग जाएगी ये दोस्तों अब उस से आपको कैसे बचना है तो उसके लिए उपाए जो हम आपको अपने कई वीडियो में बता चुके हैं इस बार भी बता देते हैं कि आपको लॉंग का एक जोड़ा हमेशा अपनी जेब में रखकर ही घर से बाहर निकलना है दे दो तो आपको यहमान कर ही चलना है कि आज आपको नजर लगेगी चाहे आपके काम को लगे या आपके व्यापार को लगेगी आपके काम धंधे नहीं तो आपके जो आप वहन चलाते हैं गाड़ी चलाते हैं या फिर से आपको ही लग जाएगी तो फिर उस नजर से आपको बचना बहुत आवश्यक है यदि आप वही नकारात्मक उर्जा अपने घर में लिये गए तो वह नकारात्मक उर्जा आपके घर में कई तरह के विध्वन्स मचा सकती है और भी कई बड़ी प्रचंड नकारात्मक उर्जा को आकरशित कर सकती है ये दोस्त और उसे छोड़ दो लॉंग का एक जोड़ा आपको अपनी जेव में रखकर निकलना है जब भी आप घर से बाहर निकले एक लोगों का जोड़ा अपनी जेव में रख ले हमने आपसे पहले ही कहा था कि समझदार लोग लड़की में आजमाती है प्रयोग करते हैं काम तो एक जैसे ही होते हैं लेकिन फाइदे अलग-अलग होते हैं तो आपको भी अब यही करना है लोन का एक जोड़ा अपनी जेव में रखकर बाहर निकले और जब आप बाहर से अपने घर में प्रवेश करेंगे शाम के समय अपना काम खत्म करके फिर आपको घर से बाहर जाना नहीं है तो आपको वह गाम का जोड़ा घर के बाहर घुसने से पहले ही आपको अपनी पीठ की तरफ फेंक देना है पीछे मुड़े बिना पीछे देखे बिना आपको अपनी पीठ की तरफ फेंक देना है और सीधे अपने घर में प्रवेश कर जाना है आप किसी को बिना दिखाई दिये कर सकते हैं आप फिर ऐसे ही लोगों को जोड़ सकते हैं किसी को पता नहीं चलेगा नहीं तो लोग सोचेंगे कि पता नहीं आप क्या कर रहे हैं और आप देखेंगे कि आपके घर से नकारात्मकता गायब होने लगेगी और आपको नजर तो किसी भी कीमत पर लगेगी ही नहीं आप याद रखें कि बड़ी से बड़ी उद्योग धंधे व्यापार तक ठप हो जाती है सिर्फ नजर लगने की वजह से और बड़ी से बड़ी सफलताएं भी धूल में मिल जाती हैं, मिट्टी में मिल जाती हैं बस एक छोटी सी नजर की वजह से क्योंकि नजर लगते समय जरूर छोटी होती है लेकिन यह फिर कई तरह की नकारात्मक उर्जा को अपनी ओर आकरशित करने लगती है क्योंकि जैसी उर्जा होगी वैसे ही अन्य युवाओं को आकरशित करेगी तो एक नकारात्मक उर्जा कई प्रकार की नकारात्मक उर्जा को आकरशित करती है और फिर धीरे धीरे विनाश लीला शुरू हो जाती है तो आपको शुरुआत ही होने नहीं देनी है और फिर आप देखेंगे कि कोई भी नकारात्मक उर्जा आपके जीवन में होगी की नहीं तो अब ये तु थी सामान्यसी बात है जो आपको अपने जीवन में आजमानी है अब बताते हैं, वहीं तीसरी बात, इसे एक कोड कहते हैं. जी हाँ दोस्तों, अंक शास्तर का एक बहुत ही खूबसूरत अंग है, अब तक हमने आपको किसी भी वीडियो में बताया नहीं, पहली बार बताने जा रहे हैं और इस अंग को आपको कैसे प्रयोग करना है, ये भी विदी हम आपको बताने जा रहे हैं, तो अब ध्यान से आवश्यक कोड है, दोस्तों, इसे अंग्रेजी में कोड ओफ वेल्ट कहा जाता है, यानी, दौलत का अंक कहा जाता है, जिसके पास ये कोड होता है, उसके पास चाहे वह कितना ही कोशिश करे, अपनी उन्नति को रोकने क्यों न लगे, लेकिन उसके पास माता लक्षमी अवश्य आएगी कोई रोखी नहीं सकता है तो आप समझ गए इसकी शक्ती कितनी ज्यादा है तो ध्यान से सुनिए कि यह कोड क्या है और इसका आपको प्रयोग कैसे करना है तो दोस्तों अब ध्यान से सुनिए कि आपको क्या करना है एक सफेद रंग का कागज लेना है चौकोर कागज लेना है आपको छोटा सा और उस कागज पर हरिजन की पेन से आपको यह अंक लिख देना है अंक आपके मोबाइल की स्क्रीन पर भी आपको दिखाई देगा और आप ध्यान से सुने हम बोल भी रहे हैं अंक है 19.1962147 बस आपको ये अंक लिख लेना है और इस कागज को रिकॉर्ड में उड़ना है दोस्तो आप देखेंगे ये कागज आपको कुछ इस प्रकार से मुड़ना है कि इसका एक ट्राइंगल बनेगा कौन बनेगा तीन कोना वाला आपको इस कागज को अपनी जेब में रखना है अपने पर्स में रखना है जैसी आप धन की पोटली को अपने पर्सियाचीन में रखेंगे वैसे ही आपको इस कोड को भी अपनी जेब में रखना है जब भी आप घर से बाहर निकले उस समय आपको ये अपनी जेब में रखना है और आप देखेंगे कि पैसा छुमबक की तरह आपकी और आकरशित होगा आप चाहे भले ही दिल्चस्पी ले या ना ले लेकिन आपको फाइदा होगा आपके पैसे का काम छुटकियों में बजाया करेगा तो रुके हुए काम आपके बनने लगेंगे और आपकी तरक्की होने लगेगी वैसे तो बताने के लिए बहुत सारी बाते हैं जीवन को पूरी तरह से बदलने के लिए एक पूरा क्रम होता है एक नियम होता है वर्ग कम्पीट करते रहते हैं कि आपकी वीडियो बहुत लंबे होते हैं. हालां कि हम कहते हैं कि हम अपनी हर एक बात आपको विस्तार से बताने की कोशिश करते हैं. शायद इसी वजह से हमारे वीडियो थोड़े लंबे हो जा. घर के साथ देखेंगे तो आपको बहुत अद्भुत घ्यान प्राप्त होगा जैसा कभी कहीं किसी ने आपको दिया नहीं होगा और बहुत सारे लोग हमारे कांटेक्ट को कॉपी भी करते रहते हैं. इसलिए आपको हो सकता है कि कोई हमारी कॉपी करके आपको वीडियो बना कर दे दे तो आपको यह बातें सुनने को मिल जाए. लेकिन पहली बार यह बातें यूट्यूब पर केवल हम ही लेकर आते हैं. इस बात का हमें पूर्ण विश्वास है तो अब आपको इन बातों को अपने जीवन में आ जाना है. फिर आपके जीवन में क्या परिवर्तना आए? इसके विशय में आप हमें कमेंट करके अवश्य बताएं. लेकिन हम आपको एक बात अंत में जाते जाते और बता दें. जो आपके जीवन का सबसे बड़ा मूल मंत्र है और बदलाव की प्रक्रिया यहीं से शुरू होगी. और वह यह है कि आपकी राशी के जातक जितने धार्मिक होंगे, आध्यात्मिक होंगे और सत्य की राह पर चलेंगे. उतनी ही ज्यादा तरक्की प्राप्त करेंगे, उतना ही जीवन में आगे बढ़ेंगे, मान सम्मान प्राप्त करेंगे, जो चाहेंगे तब मिलेगा. शाकाहारी भोजन ग्रहन करना है साथ वीला पर पूजन लेना है तामसिक भोजन नहीं लेना है अन्यथा आपको क्रोध बहुत आएगा और आपके बनते हुए काम बिगड़ती चली जाएगी अपनी सेहत का खयाल रखें व्यायाम अवश्य करें योग प्राणायाम से जुड का ही क्योंकि आज के वीडियो में हमने आपको बाते ही धेर सारी बधाईयां ली है यदि कोई प्रशन उठता है तो आप कमेंट करें हम आपके कॉमेंट का निश्चित तोर पर जवाब देंगे इस बात का हम वादा करते हैं आप से इसी के साथ साथ वीडियो को विराम दे रात होगी आशीरवाद आपको प्राप्त होगा आपका उद्दार होगा मिलते हैं अगले ज्यानवर्धक वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद